Coronavirus का कहर जहां पूरे विश्व भर में देखा जा रहा है, तो वहीं अब कोरोनावायरस के भारत में तकरीबन 30 से 31 मामले सामने आ चुके हैं। इसी के साथ लोग अफवाहों का शिकार होते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो चलिए आज की इस रिपोर्ट में आपको बताते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी अफवाहें हैं जो कोरोनावायरस को लेकर फैल रही हैं। नंबर 1, ऐसा कहा जा रहा है कि मौसम का तापमान ज़्यादा होते ही कोरोनावायरस नष्ट हो जाएगा, जबकि ऐसा होने के अभी तक कोई सबूत सामने नहीं आए हैं। गर्मी बढ़ने से वायरस कुछ समय के लिए निष्क्रिय तो हो सकता है, लेकिन वो पूरी तरीके से नष्ट नहीं होगा। वहीं कुछ लोगों का ये मानना है कि गर्म पानी से नहाने से कोरोनावायरस आपके शरीर से दूर रहेगा, जबकि सच्चाई तो ये है कि ऐसा करने से आप वायरस की चपेट में आने से नहीं बच सकते। खुद को सुरक्षित रखने के लिए नियमित रूप से हाथ धोना एकमात्र बेहतर ऑप्शन माना गया है। लोग ये भी कह रहे हैं कि चीन के प्रोडक्ट्स में कोरोनावायरस हो सकता है। इस अफवाह पर भी पूरी तरह से यकीन कर पाना मुश्किल है, क्योंकि किसी सामान को एक जगह से दूसरी जगह डिलीवर होने में जितना समय लगता है, उतने दिनों तक वायरस का टिक पाना नामुमकिन है। इस दौरान टेम्परेचर और कंडीशन में भी बड़ा बदलाव आ जाता है। वहीं आपको ये भी बता दें कि कुछ लोग ऐसा भी बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि पूरे शरीर पर अल्कोहल का छिड़काव कर वायरस से बचा जा सकता है। जरा सोचिए, जो वायरस आपके शरीर में पहले से ही दाखिल हो चुका है, उसे आप अल्कोहल का छिड़काव करके कैसे नष्ट कर सकते हैं। वहीं अफवाहों का बाजार इस चीज़ को लेकर भी गर्म है कि जानवरों से भी कोरोनावायरस फैल सकता है। अभी तक इस बात के प्रमाण नहीं मिले हैं कि जानवरों के जरिए भी कोरोनावायरस फैल सकता है। अच्छा यही है कि आप अपने आसपास सफाई का विशेष ध्यान रखें। next9news से आर्थिक रिपोर्ट।